नमस्कार दोस्तो गरलिंट is for you में आपका हारड़ी स्वागत है दोस्तो खीरा गर्म्यों में हर जक्रिक असानि से उपलत हो जाता है खीरा नेमेत रुप से सेवन करने से आपकी सेथ बरकरार रहती है खेरा नेवर रूप से खाने से सरी में नमी बरकरार बनी रहती है और एनरजी लेविल बना रहता है गर्मियों में खेरा खाना सहत के लिए हल्दी होता है क्योंकि इसमें पानी के मातरा अथिक होती है जो हमें डिहाइडरेसन से बचाए रखता है अक्सर लोग खेरे का सेवन सलात के रूप में करते हैं या फिर इसे काट कर और उस पर नमक लगा कर खाते हैं आप चाहें तो खेरे का जूस भी पी सकते हैं और इसके जादा से जादा लाब पा सकते हैं खीरे के जूस में कई तरह के विटामिस और मिरल तत्व होने के साथ ही ये शरी को डिटॉक्स भी करता है खीरे के जूस पिने से क्या-क्या लाब होते है Toy आए बताते हैं आपको इसके बारे में लेकिन दोस्तों इसके बाये में जानने से पहले अगर आपूंबर ईशी के पहली बार आई है तो दोस्तों हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साती साथ चेल में दियेगे पहले आकन को दबाना ना बोले जिससे कि आपका हमारे चेल से जुड़े नए नए वीडियो सबसे पहले रात हो सकें नमबर एक है इमिनिटी बढ़ाए खीरे का जूस दोस्तों जिन लोगों की रोग पेतरो दुख छमता यानी इमिनिटी कमजोर होती है जिसके करण वो बार बार बीमार पढ़ते रहते हैं और खीरे का जूस चरूर पीना चाहिए ये हेल्दी और पोस्ट्रेक तत्तों से भरपूर होता है विटामिन सी से भरपूर होने के करण या इमिनिटी को बढ़ाता है एंटि अक्सिडेंट और पानी के मातरा अधि होने के करण ये शरीक से नुकसान दायक पदारतों को बाहर निकालने में मदद करता है नमबर दो है वज़न गम करने में मिलती है मदद दोस्थों जो लोग वज़न गम करना चाहते हैं उन लोगों के लिए खीरे का सेवन काफी फाइदेबन रहता है खेरे में पानी अधिक और कैलोरी कम होती है इसलिए वजन कम करने के लिए ये अच्छा विकल्ब हो सकता है ये एक लो कैलोरी जूस है साथ ही इसमें मौजूद एंटी ऑक्सिजन एक तरह का प्राक्तिक मौटाबॉलिजम बुश करने वाला तत्तु है जो कैलोरी को जलाने में मदद करता है इसे प्रते दिन जब आप पिएंगे तो आपको वजन कम करने में काफी मदद मिल सकती है कि आने में मदद करता है कुछ अधिरों में ये बात सामने आई है कि खीरे के बीच बैट करलिस्टॉल लेविल को कम करते हैं जो ब्लड पेशल को भी प्रभावित करता है नमबर 3 है टोचा के लिए फायदे बन झाल खीरे का अप्योग कई प्रकार की तोचा संभने समस्चाओं में फायदे बन पाया गया है वैसे ही खीरे का रस भी अच्छी सेहत के साथ ही बहतर तोचा के लिए लाब दायक हो सकता है रिसर्च के अंसार, खेरे के अर्क में विटामिन A, विटामिन C और एंटी अक्सिजन पायाता है ये पोशक तद्द और प्रभाव तोचा के लिए कई प्रकार से फायदमन्द हो सकते हैं जैसे खेरे के अर्क में पाए जाने वाले विटामिन तोचा को मुश्राजर कर रुखी तोचा की समस्या में मदद कर सकते हैं ये तोचा के अतरिक सीबम के स्राव को रोकने तोचा की सूजन और मेलेनिन के प्रभाव को कम करने में भी लाबदायक हो सकते हैं वहीं इसमें पाई जाने वाला एंटि आक्सिडेंट प्रभाव तुचा को जमा बनाये रखने में मदद कर सकता है यही वज़ा है कि खेरे का अर्क का इस्तमाल विभिन्ने प्रकार के स्किन केर पदार्थों में भी किया जाता है इन सभी तथ्यों को देखते हुए हम खेरे के जूस को तुचा के लिए लाबकारी मान सकते हैं दोस्तों अक्सर आपने गौर किया होगा ब्यूटी पालर या इस्पा में चैरे से समद्धी ट्रीट्मेंट लेने के दोरान आँखों पर खेरे के टुकड़े रख दिये जाते हैं ऐसा इसलिए किये जाता है क्योंकि ये आँखों को ठंड़क पहुँचाता है सूजन कम करता है खेरा आँखों के सौस को बढ़ाता है खेरे के रस में एंटी आक्सिडंट और विटामिन ए रेटीना में आक्सिडेविट तनाव को कम कर सकते हैं जिससे आँखों के रोशनी बहतर होती ہے उम्र बढ़ने के साथ अत्स होने वाली आंखों के समस्य कि में मदद कर सकता है। नंबर पांच क्रेंद संभा विकार जैसे हर्ट बर्न पेट से जुड़ी सूजन और अलसर जी के सो दूर तर्स के पत अत्बह सी पुस्टी की गई है कि खेरे में मौजूद पानी और डाइटरी फाइवर पाचन तंतर से विसाख पदार्थों को दूर करने और पाचन पक्रिया को ठीक करने में मदद कर सकते हैं इसके अलावा खेरे का सेवन कबजी की समस्या में भी लाबकारी हो सकता है इसे गौट के दर्द के लिए लाबकारी माना गया है वहीं अगर खेरे को गाजर के रस के साथ मिलाकर लिया जाये तो यह यूरिक एसिट इस्तर को कम करके गठिया और गठिया के दर्द में रहत दिला सकता है नमबर साथ है सांसों के बद्बू से रहत दोस्तों मुह में रहने वाले वेक्टिरिया सांसों के बद्बू के करण बन सकते हैं सांसों से आने वाली बद्बू से रहत पाने के लिए खेरे का जूस फायदे बंद हो सकता है रिसर्च के अंसा खेरे के जूस में फोटो केमिकल पाए जाते हैं खेरे के जूसें पाई जाने वाले फोटो केमिकल्स मुग की दूरगत के कराण बनने वाले वेक्टिरिया को खत्म कर सांसों की बद्बूर की समस्या से रहत दिला सकते हैं तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तो आपको हमारे वीडियो कैसा लगा इसके बारे में हमें कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तो अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा और साथ जात इसे लाइक भी कीजिएग जिससे के हमारे परसाम बढ़ सके और हम आपके लिए और भी रोज़क भरे वीडियो ला सके दोस्तों हमारे वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद